onsee इस पनेवाले हैं यहां पास जो Tea से कुछकों स्वेक्षान है हमारे पास यहां क्रिष्ट कुछि़्ट प्रदॉल से होता है छालो हैं वेहां यूейств probतार से मारे पास और यहां में प्रकुन दो सेट है हमारे पास X and Y उसका Cartesian product होता है हमारे पास X, Y वेर X belongs to X, Y belongs to Y यह हमारे पास Cartesian product इस तरह से डफेन होता है तो फ्रेंट्स यहां से हम इसको प्रूव कर रहे हैं एक्रोस B union C अब हमने लेट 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 X, Y belongs to A cross B union C यानि को X, Y को उसका सेट है इसका A cross B union C का तो X, Y belongs to A cross B union C तो फ्रेंट्स Cartesian product की डेफिनेशन से जो X जो होगा वो belongs to A करेगा एंड जो Y करेगा यह वाई जो होगा यह belongs to B union C होगा अब फैस B union C से कर रहा है यह तो Y या तो B से होगा या सी से होगा तो यहां पर हम एक और लाइन लिख सकते हैं X belongs to A and means belongs to B और ओर यह belongs to C यह यह हम लाइन लिख सकते हैं यह यह लिख सकते हैं यह ली लिख दढ़ेंगे उसके बाद हम कड़ेंगी यहां पर तो हम कह सकते है आपस करेंगे को अहांगे सेट मनेगा एक्स वाइब लॉन्खी कोड़िये उस्से में किल या हुआत अप्रोर्ष और और रहीं व्यूंटि एंड तो a cross यहां से किते लिख सकते हैं xy belongs to a cross v union a cross c तो यहां से हम कह सकते हैं यह जो xy belongs जो इसमें बिलोंग कर रहा था a cross v union c में वो इसमें भी बिलोंग कर रहा है a cross v union a cross c तो यहां से हम कह सकते हैं a cross v union c बराबर a cross v union a cross c इस दरस्पने सिय मारब बस्पूवदा तेम